जन्मक उंडली में दूसरे भाव में शनी महाराज का बैठना शनी महाराज जहां बैठते हैं उस स्थान की वृद्धी कर देते हैं यहाँ पे धन स्थान में धन की वृद्धी होती है ऐसी प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करते हैं जिसका रैन, मुचल फंड, गोल्ड और विदेश में सेटल होने की संभाव ना भी बढ़ जाती है दूसरे भाव में शनी महाराज जिनके होते वो जातक थोड़ा आलसी प्रकूर्टी का होता है क्योंकि उसको बैठे-बैठे धन मिलता है उसके अंदर एक प्रकार से अलस्य का प्रभाव देखने को मिल सकता है दूसरे भाव में जो स्वामी है वो अगर शनी महाराज का शत्रू है जैसे कि सूर्य है या चंद्र है तो उसको विपरित फल्वियां पे मिल सकते हैं शनी के तीन मित्र बताए गए हैं जिसमें शुक्र, बुध और शनी इन तीनों में काफे मित्रता देखी गई हैं गुर उपाई आप कर सकते हैं जिससे आपको शनी अगर प्रॉब्लेम दे रहा है तो आको रहात मिलेगें शनी शान्ती है तू शनी शान्ती करवाईए साथ में हनुमान 40 आका पाठ और शनी भगवान की पूजा कीजिए